Assalamualaikum everyone and welcome to my channel Aspirants of Future. As you all know that last video lecture में हमने मैथ पार्ट की एक न्यू सीरीज़ स्टार्ट की थी, तो आज हम उस सीरीज़ का पार्ट टू डिस्कस करने जा रहे हैं। प्रीवियस पार्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले ऐसे तमाम जो इस चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पार्ट वन में हमने फाइव क्वेश्चंस डिस्कस किए थे, तो अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स से आगे चलते हैं। The sum of five consecutive even integers is 120. Which one of the following is the largest integer? और नीचे आपको पांच ऑप्शन शो किए गए हैं। तो हम इसका ट्रिक सोल्यूशन फॉलो करते हैं। जो आपको सम गिवन है उसको डिवाइड कर देंगे गिवन नंबर गिवन नंबर्स के साथ। तो यहाँ पर जो सम है वो 120 है और जो नंबर्स हैं वो 5 हैं। तो 120 डिवाइडेड बाय 5 करेंगे तो ये आपके पास 24 आ जाएगा। अब आपने 24 दरमियान में लिखना है और उसने कहा है कंसेक्टिव इवन इंटीजर्स हैं, तो दो आगे वाले लिख देंगे, दो पीछे वाले लिख देंगे, हमने फाइव पूरे करने हैं। तो आगे वाला जो कंसेक्टिव कंसेक्टिव इवन इंटीजर होगा वो 26 होगा, उससे आगे वाला 28 होगा और जो पीछे वाले दो होंगे वो 22 और 20 होंगे। तो ये वो पांच कंसेक्टिव इवन इंटीजर्स हैं जिनका सम आपके पास 120 आता है। उसने कहा है इनमें से बताइए लार्जेस्ट कौन सा है, तो लार्जेस्ट इंटीजर इनमें से 28 है, तो आप ऑप्शन ई को टी। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर सेवन है। Raheel Ahmed and Aamir started a shop by investing rupees twenty seven hundred, rupees eighty one hundred and rupees seventy two hundred respectively. At the end of one year the profit was distributed. If Ahmed share was thirty six hundred then find their total profit. वो कह रहा है तीन लोग हैं जिन्होंने एक हैं जिन्होंने एक शॉप ओपन की है इतने इतने पैसे इन्वेस्ट करके, और एक साल के बाद उनको प्रॉफिट हुआ है और प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, तो अहमद के हिस्से में थर्टी सिक्स हंड्रेड आए हैं। वो कह रहे हैं हमें बताइए टोटल प्रॉफिट कितना है, और नीचे आपको चार ऑप्शन शो किए गए हैं। तो इस क्वेश्चन के लिए आपको ये फार्मूला याद होना चाहिए, total profit divide is equal to total investment divided by Ahmed investment. अब अगर इक्वेशन के लेफ्ट साइड पे अहमद का नाम है तो राइट साइड पर भी अहमद का नाम ही होगा। तो यहाँ आपसे पूछा गया टोटल प्रॉफिट कितना है, तो टोटल प्रॉफिट के लिए आप इक्वेशन को रीअरेंज कर लेंगे, जो लेफ्ट साइड पर अहमद प्रॉफिट है वो उधर जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब हम वैल्यू सब्सटीट्यूट करते हैं, तो टोटल इन्वेस्टमेंट से क्या मुराद है, तीनों की इन्वेस्टमेंट को ऐड कर देंगे। तो हमने तीनों की इन्वेस्टमेंट गिवन है twenty seven hundred, eighty one hundred और सेवेंटी टू हंड्रेड, तो वो मैंने टोटल इन्वेस्टमेंट की जगह पर पुट कर दिया, डिवाइडेड बाय अहमद इन्वेस्टमेंट। अब आप देख सकते हैं कि तीनों में अहमद का नाम दरमियान में है, तो उसकी इन्वेस्टमेंट भी दरमियान वाली होगी, यानी कि एटी वन हंड्रेड। तो नीचे मैंने तो नीचे मैंने एटी वन हंड्रेड मेंशन कर दिया। मल्टीप्लाई बाय अहमद का प्रॉफिट कितना है, वो गिवन है थर्टी सिक्स हंड्रेड, तो उसकी जगह पर थर्टी सिक्स हंड्रेड लिख दिया। अब आप इसको सिंप्लीफाई कर लें, तीनों वैल्यूज़ को ऐड करेंगे तो वो एटीन थाउजेंड बनेगा, और थर्टी सिक्स हंड्रेड और एटी वन हंड्रेड की टू जीरोज आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगी। उसके बाद नाइन फोर ज़ार थर्टी सिक्स और नाइन नाइन ज़ार एटी वन, तो नाइन को आप एटीन थाउजेंड के साथ कैंसिल कर लें, नाइन टू हज़ार एटीन ऊपर टू थाउजेंड आ जाएगा, टू थाउजेंड को फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एट थाउजेंड आपके पास टोटल प्रॉफिट आ जाएगा। तो आप ऑप्शन बीटा को टिक। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर एट है, which one of the following is the largest. इन पांच ऑप्शंस में से कौन सी वैल्यू है जो सबसे बड़ी है? तो हम तमाम ऑप्शंस को वन बाय वन सॉल्व कर लेते हैं। तो पहला ऑप्शन है two plus two plus two, ये सिक्स होता है, सिक्स का स्क्वायर आपके पास थर्टी सिक्स आ जाएगा। ऑप्शन बीटा को फॉलो करें, टू प्लस टू फोर, फोर का स्क्वायर टू फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, उसका दोबारा स्क्वायर लेना है, स्क्वायर दो दफ़ा है तो सिक्सटीन का स्क्वायर टू फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। ऑप्शन सी को चेक करें, two multiply by two multiply by two eight होता है, एट का स्क्वायर आपके पास सिक्सटी फोर आ जाएगा। ऑप्शन डेल्टा को चेक करें, टू प्लस टू स्क्वायर ये फोर हो जाएगा, plus two square whole square, तो फोर का स्क्वायर ले लेंगे तो वो सिक्सटीन आ जाएगा, सिक्स प्लस सिक्सटीन ट्वेंटी टू आ जाएगा। और ऑप्शन ई को फॉलो करें तो फोर क्यूब यानी कि four multiply by four multiply by four, तो ये सिक्सटी फोर आ जाएगा। अब उसने हमसे कहा है कि लार्जेस्ट वैल्यू बताएं, तो यहाँ पर लार्जेस्ट टू फिफ्टी सिक्स है, तो आप ऑप्शन बीटा को टिक कर देंगे। ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ज़रूर सब्सक्राइब करें। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर नाइन है, at a fast food restaurant two burgers and five orders of French fries cost the same as four burgers and two orders of French fries. If the restaurant charges one point five zero for a single order of French fries, how much, और नीचे आपको पांच ऑप्शन दिए गए हैं। तो सबसे पहले गिवन कंडीशन के अकॉर्डिंगली हम ये इक्वेशन बना लेते हैं। ये इक्वेशन कैसे बनी है देखिए, उसने कहा है टू बर्गर्स, तो हमने लिख दिया टू बी, और five orders of French fries, तो हमने plus five B five F लिख दिया, फ्रेंच फ्राइज के लिए एफ। वो कह रहा है इनका जो कॉस्ट है वो इक्वल आता है, किसके इक्वल कॉस्ट है वो इक्वल आता है, किसके इक्वल आता है, फोर बर्गर्स, तो is equal to four B and two orders of French fries, तो प्लस टू एफ आ जाएगा। तो ये इक्वेशन हमने उसकी कंडीशन के अकॉर्डिंगली बना ली है। अब हम इसको रीअरेंज करते हैं, जो एफ वाली टर्म है वो एक साइड पर ले जाएं, जो बी वाली टर्म है वो दूसरी साइड पर ले जाएं, तो five F minus P F आ जाएगा और four B minus two B ये टू बी आ जाएगा। अब हमें वैल्यू गिवन है कि एक ऑर्डर जो फ्रेंच फ्राइज का है उसकी कॉस्ट वन पॉइंट फाइव जीरो रुपीज़ है, तो हम एफ की जगह पर उसकी वैल्यू पुट कर देंगे, तो three into one point five zero is equal to two B आ जाएगा। अब two B is equal to three into one point five zero को मल्टीप्लाई फाइव जीरो आता है। उसने हमसे ये कहा है how much does it cost for two burgers, दो बर्गर्स के लिए क्या कीमत आएगी, यानी कि टू बी की वैल्यू ही हमने फाइंड करनी है और वो फोर पॉइंट फाइव जीरो आती है, तो आप ऑप्शन सी को टिक कर देंगे देंगे।
ये आपके पास क्वेश्चन नंबर टेन है, how many times 332 is subtracted from 18,944 so that difference is 5,000। और नीचे आपको चार ऑप्शन शो किए गए हैं। तो सबसे पहले आप जो इक्वेशन गिवन है इसको हमने कैसे बनाया है, उसने कहा है कि 18,009 से सब्ट्रैक्ट करना है। तो हम सबसे पहले वो लिखेंगे 18,944 माइनस किसको सब्ट्रैक्ट करना है, हाउ मैनी टाइम्स 332। यह जो हाउ मैनी है ना ये एक्स है और टाइम्स 32 यानी कि 332 इंटू एक्स, और वो कहता है कि जो डिफरेंस है वो 5000 आ रहा है, तो इनका जो डिफरेंस यानी कि माइनस करके माइनस करके तो इज इक्वल टू 5000, तो इज इक्वल टू हमने 5000 ये लिख दिया। अब हमने एक्स के लिए इसको रीअरेंज कर लेना है, तो आप जो कांस्टेंट टर्म है उसको एक तरफ रखें, जो एक्स वाली टर्म है उसको दूसरी तरफ ले जाएं। तो 18,944 minus 5000 is equal to 332 x. अब आप इसको माइनस करेंगे तो ये आएगा 13,944 is equal to 332 x. X के लिए रीअरेंज करेंगे तो ये आएगा 13,944 डिवाइड बाय 332। अब आप 2 के लिए इसको कैंसिल आउट कर लें तो ऊपर आपके पास आएगा 6,972, नीचे 166। इसके बाद आप दोबारा 2 के साथ कैंसिल करें तो 3486 divided by divided by 83, इसको आप कैंसिल आउट करेंगे तो ये 42 आएगा। तो आप ऑप्शन सी को टिक कर देंगे। जो डिवीजन है वो आपके पास राइट साइड पे फिगर में शो भी की गई है। 83 फोर ज़ार थ्री थर्टी टू होता है, रिमाइंडर 16 आएगा, 6 को नीचे शिफ्ट करेंगे तो वो 166, तो 83 टू ज़ार वन सिक्सटी सिक्स होता है। तो आपके पास जो ऑप्शन सी है वो आपका आंसर आ जाएगा, तो आप कर देंगे। ये अब आप लोगों के लिए पार्ट 2 से रिलेटेड एक क्विज है। The sum of 5 consecutive odd integers is 545, which one of the following is the smallest integer. नीचे आपको पांच चार ऑप्शन शो किए गए हैं, 15, 23, 105 एंड 113। क्वेश्चन को सॉल्व करें और कमेंट सेक्शन में हमें बताएं इस क्विज का क्या। जो स्टूडेंट्स गेट, नेट और हैट की प्रिपरेशन के लिए हमारा one to one online course join करना चाहते हैं वो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या दिए गए ईमेल पर कांटेक्ट कर सकते हैं। उनको इंशाल्लाह बेस्ट लेवल प्रिपरेशन करवाई जाएगी, लेवल प्रिपरेशन करवाई जाएगी। Thank you so much for watching full video. Please like, share and subscribe for more video lectures. Take care. Allah Hafiz.